नमस्कार, मैं नाजमीन खान, आप देख रहे हैं SPN9 news. एक बार फिर से राहुल गांधी ने भाजपा सरकार को निशाने पर ले लिया। जी हां, आपको बता दें कि जिस तरीके से आज congress का 135वां स्थापना दिवस है, congress उसको बड़ी खुशी से मनाती हुई भी नजर आ रही है। झंडा भी फहराया है उन्होंने। सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी, राहुल गांधी अलग-अलग जगहों पर झंडा फहराते हुए नजर आ रहे हैं और अपना स्थापना दिवस मनाते हुए जनता के समर्थन में उतर चुके हैं। जी हां, आपको बता दें कि अभी हाल ही में राहुल गांधी असम में हैं और असम से भाजपा सरकार पर निशाना साध रहे हैं। वहां पर राहुल गांधी ने ये बोला है कि असम को आरएसएस के चड्डी वाले नहीं चलाएंगे, यानी कि यहाँ पर हिंदुत्ववाद मोहन भागवत को उन्होंने निशाने पे लिया है और कहा है कि जिस तरीके से आप अपनी नीतियों को चला रहे हैं और मोहन भागवत सिर्फ हिंदू को निशाने पर लेता है, हिंदुत्ववाद को चलाता है और जिस तरीके से धर्म की राजनीति करता है और जिस तरीके से जनता को परेशान करता है धर्म के आधार पर, वो नीति आप असम में नहीं ला सकते, आप असम में अपनी नीतियों को नहीं चला सकते। यहाँ राहुल गांधी दावे के साथ बोलते हुए नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, और उन्होंने ये कहा है कि असम की नागरिकता को किसी भी प्रकार का खतरा हम नहीं होने देंगे। जिस तरीके से भाजपा सरकार लगातार जनता को परेशान कर रही है और nrc और caa को लेकर आई है और सबसे ज्यादा असम में विरोध प्रदर्शन देखा गया है। अब राहुल गांधी असम से ही बोल रहे हैं और असम से ही भाजपा सरकार को याद दिला रहे हैं कि इस बार उनको वो हरकतें करने नहीं देंगे जो धर्म के आधार पर विभाजित कर सके। यहाँ पर congress ने साफ तौर पर बोला है कि भारत के नागरिक को भारत की नागरिकता से लेने से कोई नहीं छीन सकता, उन्हें कोई खतरा नहीं हो सकता, ना ही धर्म के आधार पर भाजपा कुछ कर सकती है। असम को उन्होंने वादा किया है। राहुल गांधी ने अपने शपथ समारोह में आपको बता दें कि स्थापना दिवस को लेकर, माफ कीजिएगा मैंने शपथ बोला, दरअसल स्थापना दिवस को लेकर राहुल गांधी ने असम में जाना सबसे महफूज समझा और सबसे अच्छा इसलिए समझा क्योंकि असम में अभी काफ़ी nrc और caa को लेकर विरोध हो रहा है और भाजपा लगा, लगातार उनके मुद्दों को नहीं सुन रही है, लगातार वहां पर हिंसा देखी जा रही है। उसी हिंसा को शांत करने के लिए और जनता का समर्थन करने के लिए उन्होंने एक अच्छा मौका ढूंढा है स्थापना दिवस। उन्होंने सोचा कि congress का स्थापना दिवस है तो हम असम के साथ जाकर ही मनाएंगे और असम की जनता का समर्थन करेंगे और भाजपा सरकार को याद दिलाएंगे कि हम उनसे डरने वाले नहीं हैं। आपने जितनी भी नीति लेके आए हैं और जो आप जनता को परेशान कर रहे हैं, हम ऐसे में चुप बैठने वाले नहीं हैं और आपको याद दिला दे कि आपको इसमें कुछ बदलाव करना ही पड़ेगा जो एक्ट आप लेकर आए। नागरिकता संशोधन कानून को लेकर राहुल गांधी जनता के समर्थन में है और असम की जनता के साथ वो वहां से बोलती हुई नजर आ रही है और भाजपा सरकार पर निशाना साध रही है। अब आपको बता दें कि जिस तरीके से congress पूरी तरह से जनता के साथ आ चुकी है, अब ऐसे में भाजपा सरकार कहीं ना कहीं कमजोर तो हो चुकी है। अब हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कि राहुल गांधी जिस तरीके से बयानबाजी कर रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने अपने स्थापना दिवस को लेकर वहां पर असम में गए हैं और वहां की जनता को समर्थन दिया है, और उसको लेकर आपका क्या बयान है? क्या राहुल गांधी ने सही किया? क्या भाजपा सरकार को जो उन्होंने बोला, मोहन भागवत पर जो उन्होंने तंज कसा, क्या वो सही है? कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा। आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा ये कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा और ये चैनल देखते रहिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा और देखते रहिएगा SPN9 news.
नागपुर नहीं चलाएगा, असम को आरएसएस के चड्डी वाले नहीं चलाएंगे, असम को असम की जनता चलाएगी यहां से।